हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अपने घरों पर स्वस्थ और मस्त होंगे। डीएनडी क्लासेस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप सभी के सामने statue of belief के बारे में संपूर्ण जानकारी की वीडियो लेके आया हूं। अंत तक बने रहिएगा दोस्तों, आज की जानकारी महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। फोटो आप सभी के सामने है भगवान शिव की प्रतिमा, statue of belief. ये नाम इस पे एकदम परफेक्ट बैठता है क्योंकि भरोसे का नाम ही शिव है। तो बोलिए हर हर महादेव। इसका निर्माण nathdwara राजस्थान में गणेश टेकरी पे किया गया है। अप्रैल 2013 में इसका निर्माण शुरू हुआ था और लोकार्पण इसका 29 अक्टूबर 2022 को किया जाने वाला है, जिसके साथ ही लोकार्पण महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। 29 अक्टूबर से 6 नवंबर 2022 तक 9 दिनों तक रामकथा का वाचन किया जाएगा, जिसमें 20 देशों से श्रद्धालु आने वाले हैं और रोजाना 1 लाख लोग भोजन करेंगे। अर्थात यह सनातन धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक विशाल संगम होने वाला है, जिसमें शिव की प्रतिमा, श्रीनाथ जी की नगरी nathdwara और रामकथा का वाचन किया जाने वाला है। अर्थात यह भगवान राम, शिव और कृष्ण तीनों से जुड़ा हुआ विशाल संगम है। तो ये होगी इसके बारे में कुछ सामान्य जानकारी। अब अपन मूर्ति के बारे में चर्चा करते हैं कि क्या-क्या खासियत है इस प्रतिमा की। यह विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा होने वाली है, जिसकी ऊंचाई तीन सौ उनहत्तर फीट है। इससे पहले सबसे ऊंची कौन सी थी? तो वो थी कैलाशनाथ मंदिर नेपाल, एक सौ इकतालीस फीट ऊंचाई वाली। और इसके बाद में है मुरुदेश्वर मंदिर कर्नाटक, जो कि भारत में है, एक सौ तेईस फीट ऊंची, जबकि इसकी ऊंचाई तीन सौ उनहत्तर फीट यानी लगभग एक सौ बारह मीटर, जो कि बीस किलोमीटर दूरी से भी दिखाई देती है। इस विशाल प्रतिमा का निर्माण nathdwara के उद्यमी madan paliwal ने करवाया है, जो कि miraj group के मालिक हैं और सापूरजी पालोनजी ग्रुप द्वारा इसका निर्माण कार्य किया गया है। इसके मूर्तिकार नरेश कुमावत हैं। यह मूर्ति ढाई सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति वाली हवा में भी नहीं डिगने वाली है, अर्थात यह काफ़ी विशाल, काफ़ी मजबूत मूर्ति होने वाली है। विश्व की इकलौती शिव प्रतिमा है जिसमें लिफ्ट, सीढ़ियां, हॉल भी बने हुए हैं। तो ये थी आज की जानकारी statue of belief के बारे में। I hope आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही और नए वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन पे जरूर प्रेस करें। अब मैं आप सभी से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।